हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, RPSC 1st Grade के फर्स्ट पेपर के लिए इतिहास का Crash कोर्स स्टार्ट किया गया था, जिसमें दोस्तों अपनी 24 क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज दोस्तों इसमें 25 नंबर की क्लास है। अपना टॉपिक चल रहा था मुगल काल, ठीक है। मुगल काल के बारे में दोस्तों अपन ने पिछली क्लास में स्थापत्य कला के बारे में पढ़ लिया था। आज दोस्तों अपन संगीत कला के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों मुगल काल में इस संगीत कला में क्या-क्या योगदान हुआ, ठीक है, संपूर्ण चीज़ें अपन इसमें बात करेंगे। सिलेबस के अकॉर्डिंग ही चल रहे हैं अपन, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, ठीक है। तो दोस्तों देखो, संगीत कला मुगल काल में कला के क्षेत्र में सर्वाधिक विकास हुआ, ठीक है। मुगल काल में कला के क्षेत्र में सर्वाधिक विकास हुआ, जिसमें चित्रकला और संगीत कला को प्रमुख स्थान दिया गया है। बाबरनामा में यह बताया गया है कि बाबर की संगीत में गहरी रुचि थी और वह ईरानी तंदूरा भी बजाता था, ठीक है। अब समझ में आ गया इतना। तो दोस्तों संगीत कला और चित्रकला का दोस्तों मुगल काल में काफ़ी ज़्यादा विकास हुआ है। और बाबरनामा जो बाबर की आत्मकथा है, ठीक है, उसमें यह भी बताया गया है कि बाबर की संगीत में है वो बहुत ही ज़्यादा रुचि थी और दोस्तों बाबर है वो खुद ईरानी तंदूरा बजाता था, ठीक है। देखो बाबर सूफियानी राग अधिक सुनता था, लेकिन इसके काल में संगीत का विकास नहीं हुआ, ठीक है। तो सबसे पहले बाबर ही आता है, उसके बाद में हुमायूं, फिर उसके बाद में अकबर, फिर जहांगीर, फिर शाहजहां, फिर औरंगजेब, ठीक है। अपन सभी राजाओं के बारे में संगीत के क्षेत्र के बारे में अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों बाबर के काल में संगीत का जो विकास है वो अधिक नहीं हुआ। देखो मुगल कालीन संगीत कला का जो सर्वाधिक विकास है वो अकबर के काल में हुआ, ठीक है। अकबर के काल में सर्वाधिक संगीत का विकास हुआ है, जिसके दरबार में चार प्रमुख चित्रकार थे। कौन-कौन से? तो देखो लाल कलावंत, बाबा रामदास, बाज बहादुर और तानसेन, ठीक है। ये चार महत्वपूर्ण संगीतज्ञ थे जो अकबर के दरबार में रहते थे। देखो अकबर स्वयं नगाड़ा बजाता था, अकबर है वो स्वयं नगाड़ा बजाता था और पक्की राग भी गाता था, ठीक है। अब बाबर क्या बजाता था? तो ईरानी तंदूरा बजाता था। कौन? बाबर। और अकबर क्या बजाता था? तो ये नगाड़ा बजाता था, ठीक है। देखो अकबर ने लाल कलावंत से संगीत की शिक्षा ग्रहण की थी, ठीक है। अकबर ने लाल कलावंत से संगीत की शिक्षा ग्रहण की थी। ये प्रश्न आप आ सकता है, ठीक है ना। लाल कलावंत आपको याद रखना है। देखो आगे अब अपन सबसे पहले तानसेन के बारे में जान लेते हैं कि तानसेन कौन था।
देखो तानसेन, इसने संगीत की शिक्षा ग्वालियर के राजा मान सिंह की संगीतशाला से ग्रहण की थी। किसने? तो तानसेन ने, ठीक है। ग्वालियर के राजा थे मान सिंह, ठीक है, उनकी संगीतशाला से इन्होंने संगीत सीखा था, ठीक है। इनका यानी कि तानसेन का वास्तविक नाम क्या था? तो राम तनु पांडे, ठीक है, राम तनु पांडे ये तानसेन का दोस्तों वास्तविक नाम था। इनके गुरु का नाम क्या था? तो वृंदावन के बाबा हरिदास थे, वो दोस्तों तानसेन के गुरु थे, ठीक है। आगे देखो, यह रीवा के राजा रामचंद्र के दरबार में रहते थे, जिसने तानसेन को अकबर को भेंट कर दिया था, ठीक है। अब देखो, वृंदावन के बाबा हरिदास थे जो तानसेन के गुरु थे। अब हुआ ये कि जो बाबा हरिदास जी थे ये रीवा के राजा रामचंद्र के दरबार में रहते थे और उसने क्या किया कि तानसेन को है वो अकबर को भेंट कर दिया था। अकबर ने तानसेन को कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि दी थी। याद रखना आपको कि अकबर ने तानसेन को कौन सी उपाधि दी थी? तो कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि दी थी। किसने? तो अकबर ने, ठीक है। यह एकमात्र संगीतकार था जो अकबर के नौ रत्नों में शामिल था, ठीक है। आपको याद रखना है, तानसेन है वो अकबर के नौ रत्नों में शामिल था। आगे देखो, अबुल फजल ने कहा था कि तानसेन जैसा संगीतकार भारतीय इतिहास के हजारों वर्षों में भी नहीं हुआ है, ठीक है। ऐसा किसने कहा है? तो अबुल फजल ने कहा है। याद रखना, परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है कि तानसेन जैसा संगीतकार भारतीय इतिहास में हजारों वर्षों में भी नहीं हुआ है, ऐसा किसने कहा? तो अबुल फजल ने कहा है, ठीक है। दूसरा है बाज बहादुर। बाज बहादुर ने क्या कहा है कि यह मालवा का शासक था जिसको अकबर ने पंद्रह ईस्वी में जीतकर बाज बहादुर को अपने दरबार में नियुक्त कर लिया था, ठीक है। तो बाज बहादुर कौन था, समझ में आ गया कि बाज बहादुर है वो एक मालवा का शासक था, ठीक है, जिसको अकबर ने पंद्रह में जीतकर बाज बहादुर को अपने यहाँ नियुक्त कर लिया था, ठीक है। देखो, बाज बहादुर को अकबर ने 2000 का मनसबदार भी बनाया था, ठीक है। आगे देखो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है बैजू बावरा, ठीक है। बैजू बावरा अकबर के समकालीन था, लेकिन अकबर के दरबार में नहीं रहता था, ठीक है। बैजू बावरा है ये अकबर के समकालीन था, लेकिन अकबर के दरबार में नहीं रहता था। देखो अंग्रेज यात्री थे कौन? William Finch. William Finch ने बताया कि अकबर ने संगीतकारों की एक टीम बना रखी थी जो सप्ताह के सातों दिन अलग-अलग आकर अकबर को संगीत सुनाते थे, ठीक है। ऐसा किसने कहा है? तो अंग्रेज अधिकारी विलियम फिंच ने, ठीक है, आपको याद रखना है। देखो अबुल फजल के अनुसार अकबर ने अपने दरबार में बासठ राज्यों के संगीतकारों को आश्रय दे रखा था। किसने? तो अकबर ने, ठीक है, याद रखना। अब देखो जहांगीर आता है, ठीक है। जहांगीर के बारे में देखो, जहांगीर की संगीत कला में अधिक रुचि नहीं थी, लेकिन उसने अकबर के काल से चली आ रही परंपरा को यथावत जारी रखा, ठीक है। हालांकि ये गाना बजाना है ये जहांगीर को पसंद नहीं था, लेकिन अकबर से चली आ रही जो परंपरा है, ठीक है, उस परंपरा को इन्होंने यथावत रखा था। देखो जहांगीर के दरबार में छह संगीतकार रहते थे, कौन कौन से? तो परवेज दाद, खुर्रम दाद, जहांगीर दाद, मक्खू, हमजा और चत्र खां, ठीक है। ये छह संगीतकार रहते थे किसके दरबार में? तो जहांगीर के दरबार में। आपको इसमें क्या करना है? याद रखना है। अगर दोस्तों आपको सेम टू सेम ऐसे अगर नोट्स प्राप्त करने हैं, ठीक है, फर्स्ट पेपर की हिस्ट्री के लिए, तो दोस्तों उसकी प्राइस रखी गई है एक सौ पचास रुपये। इसमें टोटल एक सौ अट्ठासी पेज होंगे। जो तीस नंबर का मैटर है वो आपको इन एक सौ अट्ठासी पेज में मिल जाएगा, ठीक है। इसकी प्राइस रखी गई है एक सौ पचास। और भी इसमें सब्जेक्ट हैं, ठीक है। तो अगर फर्स्ट पेपर के लिए आप नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे मोबाइल नंबर लिख रहा हूँ मैं, nine six six four one four zero four five eight, ठीक है। ये मोबाइल नंबर है nine six six four one four zero four five eight, ठीक है। तो अगर आप रिवीजन करना चाहते हैं, क्योंकि परीक्षा नज़दीक है, तो अगर आप रिवीजन करना चाहते हैं तो दोस्तों आप नोट्स खरीद सकते हैं। काफ़ी लोगों ने नोट्स खरीदे हैं, वो रेगुलर पहले क्लास देखें और फिर रिवीजन करें, ठीक है। आप दोस्तों परीक्षा से एक दिन पहले भी पूरे एक सौ अट्ठासी पेज का रिवीजन आप कर सकते हैं आसानी से। अब देखो आगे, ये छह संगीतकार थे आ, किसके दरबार में? तो ये दोस्तों जहांगीर के दरबार में, ठीक है। देखो जहांगीर के दरबार में बिलास खां नामक संगीतकार था जो तानसेन का पुत्र था, ठीक है। तानसेन का पुत्र कौन था? तो बिलास खां, ठीक है, जो जहांगीर के दरबार में रहता था। देखो जहांगीर ने एक गजल गायक सोकी ठीक है, जहांगीर ने एक गजल गायक शोकी को आनंद खां की उपाधि दी थी। ठीक है, एक गजल गायक थे कौन? शोकी, उनको आनंद खां की उपाधि दी थी। अब देखो जहांगीर के बाद में शाहजहां। शाहजहां के बारे में देखो, अकबर के बाद संगीत कला का वास्तविक विकास शाहजहां के काल में हुआ था। शाहजहां को सूफियाना नृत्य का भी ज्ञान था। ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। देखो, यह ध्रुपद राग अधिक गाते थे। ठीक है, इसके दरबार में खुशहाल खां नामक एक व्यक्ति रहता था जो टोडी राग गाता था। ठीक है, टोडी राग गाता था। अब देखो इसके दरबार में कौन-कौन महत्वपूर्ण संगीतकार थे शाहजहां के दरबार में, तो लाल खां, सूरसेन, पंडित जगन्नाथ, जगन्नाथ और ध्रुपद खां, ये पांच संगीतकार महत्वपूर्ण हैं जो आपको याद रखने हैं। ठीक है, ये शाहजहां के दरबार में रहते थे। देखो लाल खां बिलास खां का दामाद था। लाल खां है वो बिलास खां का दामाद था। और बिलास खां कौन है, तो मैंने आपको बताया कि दोस्तों ये तानसेन का पुत्र था। ठीक है दोस्तों, अब देखो जो ये लाल खां है ये तानसेन और बिलास खां दोनों का ही दामाद लगता था। ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है, जिसने शाहजहां ने गुण समुद्र की उपाधि दी थी। ठीक है, लाल खां को गुण समुद्र की उपाधि दी थी किसने? शाहजहां ने। ठीक है, अब देखो पंडित जगन्नाथ के बारे में अहमद लाहौरी ने बताया कि यह सबसे बड़ा विद्वान था जिसने दो महत्वपूर्ण ग्रंथों की रचना की थी। एक का नाम था रस गंगाधर और दूसरे का नाम था गंगलहरी। ठीक है, तो आपको याद रखना है पंडित जगन्नाथ के बारे में। ठीक है, दो ग्रंथ इनके बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, एक तो रस गंगाधर और दूसरा गंगलहरी। अब देखो B H A G S O, O का मतलब औरंगजेब। ठीक है, अब देखो औरंगजेब के बारे में, यह कट्टर इस्लाम में विश्वास रखता था जहां पर संगीत को निषेध माना गया है। यह कट्टर इस्लाम को, कट्टर इस्लाम में विश्वास रखता था जहां पर संगीत को निषेध माना गया है, लेकिन स्वयं औरंगजेब वीणा बजाता था। ठीक है, स्वयं वीणा बजाता था। इसने सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में अपने दरबार में संगीत पर पूर्ण रोक लगा दी थी। कब? सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में। इसी कारण संगीतकारों ने संगीत का जनाजा निकाला था। ठीक है, देखो इस जनाजे में तबला और तंदूरे को शामिल किया गया था। इस समय औरंगजेब ने कहा था कि संगीत की कब्र इतनी गहरी बनाना कि उसकी आवाज़ बाहर तक न सुनाई दे। ठीक है, तो सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में आ, क्या किया, तो सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में दोस्तों औरंगजेब ने क्या किया, के संगीत पर पूर्णतः रोक लगा दी। फिर दोस्तों संगीतकारों ने क्या किया कि संगीत का इसमें जनाजा निकाला, ठीक है, और उस जनाजे के अंदर दोस्तों तबला और तानपुरे को शामिल किए, किया था। किसको? तबला और तानपुरे को इसमें शामिल किया था, ठीक है। और जब ये जनाजा निक, निकला तब दोस्तों औरंगजेब ने कहा था कि संगीत की कब्र इतनी गहरी बनाना कि उसकी आवाज़ बाहर तक न सुनाई दे, ठीक है। देखो 18वीं शताब्दी में मुगल बादशाह रंगीला, समझ में आ गया, 18वीं शताब्दी में मुगल बादशाह रंगीला मोहम्मद शाह के काल में सर्वाधिक विकास हुआ था, ठीक है, जिसके दरबार में तीन संगीतकार रहते थे। एक का नाम था दोस्तों नेमत खां, दूसरे का नाम था सदारंग और तीसरे का नाम था अडारंग, ठीक है। ये दोस्तों औरंगजेब के काल में यानी कि औरंगजेब के दरबार में तीन संगीतकार रहते थे, नेमत खां, सदारंग और अडारंग, ठीक है। आपको नाम याद रखना है। अगर दोस्तों आपको नोट्स प्राप्त करने हैं तो दोस्तों एक बार फिर नंबर लिख देता हूं मैं यहाँ पे, फोर फाइव एट, ठीक है, nine six six four one four zero four five eight, ठीक है, ये मोबाइल नंबर है, तो आप इस पे व्हाट्सअप करके भी पूछ सकते हैं, ठीक है, फर्स्ट पेपर के नोट्स के लिए, क्योंकि सेकंड पेपर में सभी के नंबर आएंगे, जिनका सब्जेक्ट का पेपर है वो सब्जेक्ट में महारत होते हैं, ठीक है, लेकिन फर्स्ट पेपर में हर कोई महारत नहीं होता, जो पढ़ेगा, ठीक है, वो उसके ही नंबर आएंगे। तो दोस्तों मैं आपको मैटर ऐसा दे रहा हूँ कि आप कवर कर सकते हो आसानी से, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।